iplauction के लिए रिटेंशन रूल्स आने के बाद आज हम आपको बताने वाले हैं कि Chennai Super Kings किन पांच खिलाड़ियों को रिटेन करेगी। सबसे पहले रिटेंशन से जुड़े कुछ रूल्स को चलिए जानते हैं। सबसे पहला रूल यह है कि हर टीम पांच खिलाड़ियों को रिटेन करेगी और एक खिलाड़ी को आरटीएम के जरिए अपनी टीम में शामिल करेगी। आप कितने भी इंडियन और कितने भी ओवरसीज को ले सकते हैं, लेकिन पाँच से ज़्यादा नहीं चुन सकते हैं। मैक्सिमम दो अनकैप्ड प्लेयर को आप अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम एक अनकैप्ड प्लेयर को आपको अपनी टीम में रखना ही होगा। अब तक में से सबसे अच्छा रूल मुझे ये लगा कि अगर कोई खिलाड़ी ऑक्शन में आता है और वह किसी टीम द्वारा पिक कर लिया जाता है, लेकिन बाद में वह आईपीएल खेलने से मना कर देता है तो उस पर दो साल का बैन लगेगा। हर टीम को 120 करोड़ रुपए मिलेंगे सैलरी पर्स और हर खिलाड़ियों को मैच फीस के तौर पर साढ़े सात लाख रुपए मिलेंगे। पहले खिलाड़ी जिनको सीएसके रिटेन करेगी वह है ruturaj gaikwad। Ruturaj Gaikwad काफ़ी शानदार खिलाड़ी है। उन्होंने ipl 2024 में पाँच सौ चौरासी रन बनाए। गायकवाड़ csk के कैप्टन भी हैं। ऐसे में गायकवाड़ को csk रिटेन करेगी। दूसरे खिलाड़ी जिनको csk रिटेन करेगी वह है shivamdube। shivamdube को सिक्स हिटिंग मशीन कहा जाता है। दुबे ने कई मैचेस में csk को अपने दम पे जीत दिलाए हैं। ऐसे में दुबे को csk नहीं जाने देगी। तीसरे खिलाड़ी जिनको csk रिटेन करेगी वह है ravindrajadeja। ravindrajadeja काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी है। जडेजा फील्डिंग, बैटिंग, बॉलिंग तीनों से कंट्रीब्यूशन देते हैं। जडेजा csk का इंपॉर्टेंट हिस्सा है। ऐसे में जडेजा को भी csk रिटेन करेगी। चौथे खिलाड़ी जिनको csk रिटेन करेगी वह है matheeshapathirana। Pathirana काफ़ी शानदार गेंदबाज है। उन्होंने csk के लिए काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की है। पथिराना डेथ ओवर्स में काफ़ी कारगर साबित होते हैं। ऐसे में पथिराना को csk नहीं जाने देगी। आखिरी खिलाड़ी जिनको csk रिटेन करेगी वह है msdhoni। msdhoni के बारे में कहा जा रहा था कि धोनी ipl 2025 नहीं खेलेंगे, लेकिन अनकैप्ड प्लेयर रूल आने से धोनी के खेलने का रास्ता साफ हो चुका है। csk की टीम आरटीएम का इस्तेमाल devonconway पे करेगी, क्योंकि ipl 2023 में csk को जिताने में सबसे बड़ा हाथ devonconway का रहा था।